हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम जानेंगे उन तीन PSU Banks के बारे में जो काफ़ी लंबे समय से PCA framework कैटेगरी में डाले गए थे। अब यहाँ पर न्यूज़ काफ़ी अच्छी निकल के आ रही है कि rbi उन तीन PSU Banks को PCA framework कैटेगरी से बाहर करने वाला है और ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ होगी उन बैंक्स एम्प्लॉयज़ के लिए भी और bank में जो डिपॉजिटर्स होते हैं उनके लिए भी। तो जानते हैं वो तीन PSU Banks कौन से हैं, जैसे कि यहाँ पर आर्टिकल में भी लिखा हुआ है, three PSU banks likely to be out of PCA framework by March according to department of financial services secretary. आपको पता होगा हमारे जो फाइनेंशियल सर्विसेज secretary हैं देबाशीष पांडा जी, उन्होंने साफ यहाँ पर कहा है, एक इंटरव्यू में कहा है कि इंडियन ओवरसीज़ bank होगा वो और सेंट्रल bank ऑफ इंडिया होगा और यूको bank होगा, जिसे rbi ने हाल ही में आपको पता होगा कि PCA framework कैटेगरी में डाल दिया था। अब देबाशीष पांडा जी ने यहाँ पर कहा है कि March तक rbi इन तीनों बैंकों को PCA framework कैटेगरी से बाहर कर देगा। अब जब बाहर कर देगा तो काफ़ी सारे जो रेस्ट्रिक्शंस होते हैं वो हटा दिए जाते हैं। आपको पता होगा कि rbi ऐसे बैंकों पर काफ़ी सारे प्रतिबंध लगा देती है, जैसे कि वो ना तो लोन बांट सकते हैं और ना ही अपने bank का एक्सपेंशन कर सकते हैं, और काफ़ी सारे रिस्ट्रिक्शंस और भी होते हैं जो rbi उन पर लगा देता है। तो जानते हैं यहाँ पर न्यूज़ क्या लिखी हुई है। The finance minister expect the remaining three public sector banks to be out of the RBI prompt corrective action framework in two months as their financial health has improved. यहाँ पर साफ उन्होंने बोला है कि इनकी जो हेल्थ है इन तीनों, अ, पब्लिक सेक्टर बैंक्स की, ये धीरे-धीरे काफ़ी दो क्वार्टर से इंप्रूव होती हुई नज़र आ रही है। तो इससे क्या होगा कि rbi अब इन तीनों बैंकों पर जब नज़र बनाए रखता है तो वो देखता है कि जब ये दो क्वार्टर से इन दोनों बैंकों की जो फाइनेंशियल हेल्थ है वो काफ़ी इंप्रूव हो रही है, तो March तक की ऐसी संभावना जताई जा रही है कि ये तीनों बैंक्स PCA framework से बाहर आ जाएंगे। PCA मत-, मतलब होता है कि prompt corrective action. अब जो ये तीन bank होंगे वो होंगे Indian Overseas Bank, Central Bank of India and UCO Bank are currently under this framework which puts several restrictions on them including on lending, management compensation and directors fees. आपको पता होगा कि यहाँ पर काफ़ी सारे जो रेस्ट्रिक्शंस होते हैं, जैसे कि ना तो ये bank ऐसे नए कर्ज भी नहीं बांट सकते और ना ही ये अपने एम्प्लॉयज़ का जो क्या कहते हैं सैलरी होती है ना वो भी नहीं बढ़ा पाते हैं, और जो अपने बैंक्स का एक्सपेंशन होता है जैसे न्यू बैंक्स की ब्रांचेस नहीं खोल सकते। काफ़ी सारे रेस्ट्रिक्शंस यहाँ पर rbi उन पर डाल देता है और ये मैं मानता हूँ कि ये ज़रूरी भी है, क्योंकि ये रेस्ट्रिक्शंस इसलिए rbi लगाता है ताकि वो बैंक्स ख़त्म ना हो जाएँ, बर्स्ट ना हो जाएँ। तो ये काफ़ी, अ, एक अहम पड़ाव होता है इन बैंकों के लिए जो इनको गुजरना होता है PCA framework से। In fact these three banks are also now consistently for the last two quarters in profit. जैसा कि मैंने यहाँ पर आपको बताया कि ये पिछले दो क्वार्टर से काफ़ी प्रॉफिट्स कमा रहे हैं यहाँ पर, तो ये इनके लिए काफ़ी अच्छी खबर होगी और bank Employees के लिए भी अच्छी खबर होगी, इन तीनों बैंक्स एम्प्लॉयज़ के लिए और इन तीनों जो भी डिपॉजिटर्स हैं उनके लिए भी काफ़ी अच्छी खबर है। तो यहाँ पर फाइनेंशियल सर्विसेज secretary ने साफ बोला है, देबाशीष पांडा जो, जो देबाशीष पांडा जी हैं यहाँ का फाइनेंशियल सर्विसेज secretary, उन्होंने बोला है कि पिछले दो क्वार्टर से ये दो, ये जितने भी तीनों bank हैं ये काफ़ी प्रॉफिट कमा रहे हैं और ये इनके लिए काफ़ी अच्छी खबर होगी PCA framework से बाहर आने के लिए।
In any case he said they are lending, they are doing all that business, but there are some restraints. उन्होंने साफ कहा कि अभी हाल ही में जो ये pca लगाया गया है, लेकिन फिर भी ये बैंक्स काफ़ी सारे लोन भी बांट रहे हैं और काफ़ी सारा बिजनेस कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं यहाँ पर उनके ऊपर। अब, अब जब ये March में ये रिस्ट्रिक्शंस हट जाएंगे तो ये pca framework से बाहर आ जाएंगे, उन्होंने ये साफ बताया है। अब जानते हैं ये आखिर होता क्या है prompt corrective action, जिसके बारे में हम यहाँ पर बात कर रहे हैं लगातार। देखिए यहाँ पर साफ लिखा हुआ है जैसे डेफिनेशन में भी, to ensure that banks don't go bust, RBI has put in place some trigger points to assess, monitor, control and take corrective actions. देखिए rbi इन पर इसलिए रिस्ट्रिक्शंस लगाता है ताकि ये बैंक्स भस्ट ना हो जाए, ख़त्म ना हो जाए। पता लगा कि ये रिस्ट्रिक्शंस अगर नहीं लगाएंगे तो rbi ये बैंक्स धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि जब ये लोन बांटते हैं तो इनकी जो माली हालत होती है वो काफ़ी ख़राब हो जाती है। आपको पता होगा कि दोस्तों pca framework का जो ढांचा था वो rbi ने, अ, 2002 में framework जो इसका तैयार किया था, अर्ली इंटरवेंशन मैकेनिज्म जो होता है उन बैंकों के ऊपर तैयार किया था जिन जो bank लाभ कमाना बंद कर देते हैं, यानी काफ़ी ख़राब कंडीशन में गुजर रहे होते हैं, इनके ऊपर ये रिस्ट्रिक्शंस लगा दी जाती है कि या ना तो ये ऋण ऋण या मतलब कर्ज नहीं दे सकते और ना ही अपने bank employees का कोई भी सैलरी बढ़ा सकते हैं। तो काफ़ी सारे रेस्ट्रिक्शंस से यहाँ पर गुजरना पड़ता है। तो इन तीनों एम्प्लॉयज़ के लिए, इन तीनों बैंक्स के एम्प्लॉयज़ के लिए काफ़ी अच्छी खबर होगी और इन तीनों डिपॉजिटर्स के लिए भी काफ़ी अच्छी खबर होगी कि अब ये बैंक्स March तक की ऐसा माना जा रहा है कि ये लोन बांट पाएंगे। यहाँ पर डेफिनेशन एक और मैं आपको दिखा देता हूँ, prompt corrective action और PCA is a framework under which banks with weak financial metric are put under watch by the RBI. The PCA framework deems banks are risky as if they slip below certain norms. तो ये था इस वीडियो का कंप्लीट एनालिसिस दोस्तों। I hope आपको काफ़ी पसंद आया होगा ये वीडियो और काफ़ी, अ, जानकारी मिली होगी आपको। अगर वीडियो पसंद आया हो तो हमारे, अ, इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और कुछ कमेंट हो तो कमेंट करिएगा आपका क्या सुझाव है इस चैनल को लेकर के। तो फिर मिलेंगे हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.